Hey all, welcome back to my channel friends. Hope you all are doing good in your lives. So so, आज के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आप लोगों को इन समर्स में जो है वो बहुत हेल्प करने वाले हैं। सिर्फ आपको ही नहीं, आपकी फैमिली को भी हेल्प करेंगे। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, then please do like and subscribe my channel, it will help me a lot. तो हो सके तो समर्स में अपनी मॉर्निंग की शुरुआत जो है ना वो इस पानी के साथ में आप ये चीज़ मिला के लीजिए, बहुत ही ज़्यादा आपको फ़र्क लगेगा, गर्मी से काफ़ी बचाव मिलेगा। और जैसे कि मेरे बेटे को ना वो जो था नक्सीर की बहुत प्रॉब्लम रहती थी गर्मियों में, तो उसमें काफ़ी हेल्पफुल रहा है ये। तो ये है कतीरा गूंद, और इसको मैंने रात को एक से डेढ़ चम्मच, मतलब एक से दो चम्मच जो है हम भिगो के रख देते हैं पानी में, और सुबह को ये कुछ ना क्रश्ड आइस की फॉर्मेशन जो है वो उस तरह की ले लेता है। बस अब इसको लेने का तरीका ये है कि आप पानी में, नॉर्मल पानी में जो है इसको एक से दो चम्मच जो है इसके मिला के और वो इस तरह से ले लीजिए। अगर बच्चे इस तरह से प्रेफर नहीं करते हैं लेना तो उनको आप किसी बनाना शेक में या मैंगो शेक में जो है वो मिला के दे सकते हो और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ये कूलिंग एजेंट की तरह काम करता है, हीट स्ट्रोक और सन स्ट्रोक से बचाता है। उसके अलावा ये वीकनेस जो है उसको भी दूर करता है, जो गर्मी की वजह से वीकनेस हो जाती है या फिर अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है तो उसमें भी हेल्प करता है। Now the second thing जो कि मुझे हेल्प किया है इन समर्स वो है ये डिटॉक्स वाटर। इसको मैं जो है वो रात में ही बना के रख लेती हूँ और फिर सुबह इसको रेफ्रिजरेटर में रख लेती हूँ और सुबह फिर इसको ठंडा ठंडा मतलब पूरे दिन में आप कंज्यूम कर सकते हो। तो उसके लिए चाहिए कि आपको कुकुम्बर के दो तीन स्लाइसेस चाहिए हैं और साथ में नींबू के भी दो तीन स्लाइसेस चाहिए और साथ में पुदीना चाहिए। बस इतना सा सामान चाहिए। और उसके बाद इसमें आप डाल दीजिए ठंडा पानी। आप नॉर्मल पानी डाल सकते, नॉर्मल पानी डाल के इसको रेफ्रिजरेट कर सकते हो या फिर आप उसी वक्त पी रहे हो तो ठंडा पानी डाल सकते हो। कुकुम्बर और मिंट में दोनों ही इन्फ्लेमेशन रिड्यूसिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, so which is very helpful in summers. और उसके अलावा लेमन जो है वो बूस्ट करता है vitamin C, which helps person feel better inside and out. It also helps to relieve bloating and also ये प्रमोट करता है गुड स्किन। सो बहुत ही अच्छा रहता है समर्स के लिए। और मैं इसको रोहित को भी देती हूँ सुबह ऑफिस में ही, उनको रात को बना के रख लेते हैं हम ये पानी और सुबह ऑफिस में इनके साथ डाल देती हूँ, तो ये पूरा दिन जो है वो इसको कंज्यूम कर लेते हैं। और वैसे भी पानी थोड़ा थोड़ा करके जब पिले, कईयों को ना पानी जो है वो थोड़ा टेस्टलेस सा लगता है because उसका कुछ टेस्ट तो होता नहीं है, तो अगर कुछ इस तरह से हमने नींबू या कुकुम्बर के स्लाइसेस डाले होते हैं ना तो वो बहुत रिफ्रेशिंग लगता है पीने में, एक तो वैसे भी और टेस्ट आ जाता है तो हम ज़्यादा पानी जो है वो पी पाते हैं।
सो, चाहे आप वर्किंग मॉम हैं, चाहे आप स्टे एट होम मॉम हैं, चाहे आप वर्क फ्रॉम होम मॉम हैं, आपको किचन में तो आना ही पड़ेगा, उससे आपको कभी छुटकारा नहीं मिल सकता है। किचन में आए बिना तो रह ही नहीं जा सकते, और चाहे गर्मियाँ हो या सर्दियाँ, तो वो प्लेस तो आपको कभी छोड़ छोड़ ही नहीं सकते हो। तो उसके लिए करना ये है कि अगर आप चाहो चाहते हो कि थोड़ा सा हम, because शाम के वक्त ना टेम्परेचर और ज़्यादा हो जाता है, जैसे जैसे ही तीन चार बजते हैं टेम्परेचर एकदम इंक्रीज़ होता जाता है, और साथ ही साथ बॉडी भी जो है वो उतना ही जवाब देने लग पड़ती है, वो थक जाते हैं हम लोग, क्योंकि हीट जो है वो हमारी बॉडी को जो है वो गर्मी गर्मी की वजह से वीकनेस आ जाती है। तो जितना हो सके मॉर्निंग में ही अपना काम निपटा लीजिए। जैसे मॉर्निंग में ही मैं अपनी रात की और दिन की सब्ज़ी दोनों में ही दोनों ही चढ़ा देती हूँ। कोशिश करती हूँ कि मैं दोनों ही सब्जियाँ जो है वो उसी टाइम पे बना लूँ। तो आज मैं जैसे यहाँ पे बना रही हूँ, अभी दिन के लिए मैंने यहाँ पे दाल मखनी सोची है और रात को हम करेले जो है वो बना रहे हैं। तो मैं जब तक मैंने अपनी दाल मखनी के लिए दाल जो है वो भिगो के रखी है, तब तक साइड में मैं यहाँ पे करेले काट के रख लूँगी, because इनको भी नमक लगा के रखना पड़ेगा थोड़ी देर के लिए। तो साइड बाई साइड सारे काम जो है वो निपटाने हैं। तो जितना हो सकेगा मल्टीटास्किंग कर लीजिए और मल्टीटास्किंग करके मॉर्निंग में ही अपने काम जो है वो निपटा लीजिए, सो that शाम को आपको ज़्यादा देर जो है वो किचन में ना लगाना पड़े। अदरवाइज़ जहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा होती है ना, वहाँ पे बहुत बुरी हालत हो जाती है। इसके अलावा I prefer कि आ, कुछ ऐसी सब्जियों को मैं चूज़ करती हूँ जो मेरी लंच में भी और डिनर में भी काम आ जाए। कभी कभी इस तरह से भी किया जा सकता है। और आ, साथ ही साथ कुछ वन पॉट मील्स जो है वो आप ट्राई आउट कर सकते हो, सो that आपको बहुत ज़्यादा टाइम ना हो लगे। और मैक्सिमम से मैक्सिमम अपने लंच और डिनर की प्रिपरेशंस आप मॉर्निंग में ही कर लीजिए, सो that क्योंकि मॉर्निंग का टाइम फिर भी थोड़ा सा जो है वो आप बेरेबल होता है गर्मी में, लेकिन शाम का टाइम जो है वो बेरेबल नहीं होता है, बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट कर देती है वो वाली गर्मी। सो, मैंने अब यहाँ पे करेले जो है उनको भी नमक लगा के रख दिया है। और उसके बाद साथ ही में मैं अपना जो मसाले के लिए मुझे चाहिए है इकट्ठा दोनों के लिए जो भी चाहिए होगा, गार्लिक या फिर जिंजर, वो सब जो है वो तैयार करके रख लूँगी। और मीनवाइल मैंने यहाँ पे दाल जो है उसको भी बॉईल करने चढ़ा दिया है। अगर आपने जो है वो हाँ, मतलब मैंने क्योंकि अर्ली मॉर्निंग उठते ही अपनी दाल जो है वो सोक कर दी थी, ये मैंने सेकंड टाइम इसको धो के जो है वो भी फिर से सोक किया था। और अगर आपको पता है कि आपने कौन सी दाल वगैरह बनानी है तो आप उसको अर्ली मॉर्निंग ही जो है वो सोक कर लीजिए, सो that कि वो कम टाइम में जल्दी बन जाए। और उसके अलावा आपको अगर सोक करके रखा होगा, सामान पड़ा होगा सामने, तो आपको पता है कि आपने क्या बनाना है, तो आपका ज़्यादा टाइम जो है वो कंज्यूम नहीं होगा।
सो, जब तक मेरी दाल बॉईल हो रही है वहाँ पे, तब तक मैंने यहाँ पे आ, मसाला जो है उसके लिए तड़का लगाने के लिए वो भी ले बनाने लग पड़ी हूँ मैं। तो यहाँ पे मैंने आ, जो है सिर्फ जिंजर गार्लिक जो है वो लिया है, क्रश कर लिया था उनको, और साथ में हरी मिर्ची डाल दी थी। और इसमें मैंने डाल दिया है यहाँ पे टमाटर का प्योरे, और बस उसके बाद जो दाल बनाई थी उसको हमने यहाँ पे तड़का लगा दिया है। अब क्योंकि दाल मखनी बना रहे हैं तो इसमें हम थोड़ा सा जो है वो दूध भी डाल देंगे, और दूध बनाने के बाद ही इसका टेक्सचर जो है वो बहुत क्रीमी हो जाता है और ये बहुत अच्छी बनती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा जो है वो घी का तड़का लगा रही हूँ, और यहीं पर मैं इसमें मेथी लीव्स भी ऐड करूँगी, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है, तो ज़रूर ट्राई करना और मुझे ज़रूर बताना कि आपने ट्राई किया या नहीं और कैसा बना था। तो जब तक मेरी यहाँ पे दाल जो है ना वो सिमर हो रही थी अपने उस पर सिम पे मैंने रख के इसको थोड़ी देर जो है वो बॉईल होने दिया था। तब तक मैंने यहाँ पे अपने करेले जो है उनको भी फ्राई करके जो है वो रख लिया था। और उसके बाद मैंने सोचा चलो कि एक ना शिकंजवी पाउडर जो है वो बना के रख लेते हैं, because immediate कोई आए तो एकदम से नहीं बन पाता है और अच्छा लग अच्छा रहता है कि अगर पहले से ही बना हुआ हो। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है टू टेबल स्पून जीरा, और साथ में यहाँ पे हम लेंगे आ, कुछ काली मिर्च, और यहाँ पे मैंने लाइक वन टीस्पून के अराउंड जो है वो काली मिर्च ले ली है। और साथ में हम यहाँ पे लेंगे नॉर्मल अपना जो नमक होता है वो, उसके सेंधा नमक यूज़ करते हैं, हमने वही ले लिया है। और उसके अलावा लेंगे काला नमक। एंड then अगर आपके पास चाट मसाला है तो चाट मसाला जो है वो भी ऐड कर सकते हो। और साथ में यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा सौंठ पाउडर, और बहुत ज़्यादा सौंठ पाउडर नहीं लेना है आपको, हाफ टी स्पून के अराउंड जो है वो सौंठ पाउडर लेना है। और साथ में यहाँ पे मैंने जो है वो मीठे के लिए यहाँ पे ऐड की है कुज्जा मिश्री, जो नॉर्मल धागे वाली मिश्री होती है। बस इसको मैंने यहाँ पे इसके सारे धागे पहले ना निकाल लिए हैं, अलग अलग रिमूव कर दिए हैं। अगर आपके पास वो नहीं है अवेलेबल तो आप नॉर्मल चीनी पाउडर जो है वो भी मिला सकते हो। तो थोड़ा सा जीरा जो है वो आपको जो है वो बिना रोस्ट किए रख लेना है, और बाकी जीरा और साथ में काली मिर्च को आपने ड्राई रोस्ट कर लेना है। और इसको सिम पे ड्राई रोस्ट करना है, नहीं तो ये जल जाएगा। तो इसको ड्राई रोस्ट करने के बाद थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हम इसका पाउडर बना लेंगे। और बस इतना सिंपल सा काम है, हमारा शिकंजवी के लिए जो पाउडर है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। बस आपको इसको अब स्टोर करके रख लेना है किसी कंटेनर में, और जब भी कोई आए या फिर आपका खुद का भी मन कर रहा हो, because गर्मी इतनी है तो मन कर जाता है कुछ ना कुछ ठंडा पीने का, तो शिकंजवी जो है वो कार्बोनेटेड ड्रिंक से तो बेटर ही है कि आप घर पे बनी हुई शिकंजवी जो है वो पी लो। तो बस उसके लिए आपको करना ये होगा कि एक ग्लास लीजिए और उसमें जो है ये एक टीस्पून जो है जितना आपको प्रेफरेबल लगता है उतना जो है वो शिकंजवी पाउडर डाल लीजिए। उसके बाद इसमें डालिए नींबू का रस एंड then उसके बाद इसमें हम डाल देंगे ठंडा ठंडा सा पानी और बस इसको हम मिक्स करेंगे और आपकी शिकंजवी जो है वो घर पे ही तैयार है। मैंने थोड़ी सी और ठंडक देने के लिए यहाँ पे बर्फ़ जो है वो भी ऐड कर दी है, अगर आप ऐड करना चाहो तो आप कर सकते हो। और बहुत ही यमी बनी थी, इतनी रिफ़्रेशिंग। इवन यहाँ पे ये शिकंजवी because जिसमें जीरा और काली मिर्च डला है ना, तो ये गले के लिए भी बहुत अच्छी है। उसके अलावा आपके पेट के लिए बहुत अच्छी है, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए जो है बहुत अच्छी है। उसके अलावा आप अपने डाइट में फ्रूट्स जो कि इस वक्त समर्स में चल रहे हैं उनको ज़रूर इंक्लूड कीजिए, because वो समर्स में because हमारे जो भी सब्जियां या फ्रूट्स वगैरह जो सीजनल आते हैं ना वो कुछ उसी तरह उसी वजह से आते हैं because वो हमारी बॉडी के लिए हेल्पफुल होते हैं उस सीज़न के अकॉर्डिंगली। तो बस यहाँ पे जो भी आपके पास फ्रूट्स इस सीज़न में अवेलेबल हैं उनको आप जो है ज़रूर दिन में ले लीजिए और इवन अपने फैमिली को भी दीजिए, because उस इस वक्त होता क्या है ना कि कुछ खाने का मन नहीं करता है ज़्यादा, तो सब लोग अवॉइड करते हैं गर्मियों में कि नहीं खाना है। बच्चे भी कुछ आनाकानी सी करते हैं, लेकिन किसी ना किसी तरह से उनको हमें कुछ ना कुछ खाने को ज़रूर देते रहना है। और जो ये इस तरह के फ्रूट्स वगैरह होते हैं ये बहुत हेल्पफुल होते हैं हमारे लिए समर्स में, तो ज़रूर इनको अपनी डाइट में जो है वो आप इंक्लूड कीजिए।
So that's it for the today's video. अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है then please do like and subscribe my channel और मैं जल्द मिलूंगी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and be happy and spread happiness. Bye bye.